दोस्तों, अक्सर आपने कई बार सुना होगा या कई बार आप पिक्चर्स में भी देखते हो, कई बार हमारी जो बॉलीवुड की मूवीज बनती हैं उसमें कई बार दिखाया जाता है कि पुलिस के सामने कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी बयान जो दिया जाता है वो कोर्ट में एडमिसिबल नहीं होता है। ऐसा कब होता है या ऐसा क्यों होता है, यह सब आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमेशा से ही लिटिल नॉलेज इज हार्मफुल. कभी-कभी ये थोड़ा ज्ञान आपके लिए हानिकारक हो सकता है। हम अपने इस चैनल पर हमेशा आपके लिए लेकर आते हैं प्रैक्टिकली प्रोसीडिंग किस तरह से चलती है कोर्ट में, जो बहुत ज्यादा काम की होती है सभी उन नए वकीलों के लिए, उन सभी लॉ स्टूडेंट्स के लिए जो कानून की पढ़ाई कर रहे हैं, या फिर सभी उन लोगों के लिए जो कभी ना कभी लाइफ में किसी ना किसी तरीके से फंस सकते हैं किसी भी तरह की लीगल प्रोसीडिंग में। और दोस्तों, वैसे भी देखा जाए तो जीवन में एक ना एक बार सभी का, हर व्यक्ति का एक ना एक बार थाने पुलिस से वास्ता जरूर पड़ता है। आपको पता होना चाहिए और आपको अवेयरनेस होनी चाहिए कि किस तरह की स्टेटमेंट्स अगर हम पुलिस के सामने देंगे जो एडमिसिबल कोर्ट में नहीं होगी और कब वो कोर्ट में एडमिसिबल हो जाएगी, उसके बारे में आज मैं बताऊंगा अपने इस वीडियो में। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है फाइट फॉर ट्रू। मेरा नाम है Virender Verma. जैसा आप सभी जानते हैं, हम इसी तरह की लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आपके लेकर आते हैं और प्रैक्टिकली किस तरह से प्रोसीडिंग चलती है कोर्ट में आपको हम वो बताते हैं। दोस्तों, होता क्या है कि अक्सर आपने देखा होगा फिल्मों में भी ऐसा बोलते हैं, जैसे आपने जॉली एलएलबी 2 अगर मूवी देखी है तो उसमें वो बोलते हैं कि यहां पर पुलिस के सामने दी गई कोई भी स्टेटमेंट कोर्ट में एडमिसिबल नहीं है। ये कब नहीं होती है दोस्तों? अगर ऐसा हो जाए कि पुलिस के सामने आप जो भी बोलो वही निर्णय हो जाए, उसी के ऊपर ही कन्विक्शन हो जाए, तो सोचो क्या होगा। पुलिस कितना मार पीट कर, टॉर्चर कर कर कर, अक्सर आपने बॉलीवुड मूवीज में देखा होगा पुलिस वाले टॉर्चर करते हैं। क्या ऐसा होता है? और ऐसा होगा तो होगा क्या? मतलब पुलिस वाले मार पीट कर टॉर्चर करके कोई भी स्टेटमेंट ले लेंगे, फिल्मों में देखा होगा साइन करवाते हैं, अंगूठा लगवाते हैं, क्या उसकी एडमिसिबिलिटी कुछ होती है कोर्ट में? दोस्तों, ऐसे चीजों के अंदर कोई भी एडमिसिबिलिटी ऐसे मामलों की कोर्ट में नहीं होती है। पुलिस के सामने आपने कोई स्टेटमेंट दी है तो उसकी एडमिसिबिलिटी नहीं है। पर यहां पे आप याद रखें, अगर वहीं से कुछ डिस्कवरी हो जाए, वहीं से कोई फैक्ट सामने आ जाए, तो वहां एडमिसिबल हो जाता है। मान लीजिए किसी का मर्डर हुआ, मर्डर हुआ तो मर्डर वेपन जो था, या चाकू हो सकता है, पिस्टल हो सकती है, अगर पुलिस ने मारा पीटा और पूछा बताओ कहां पर है जिससे मर्डर हुआ, और वो बता दे और वहीं जाकर वो रिकवर हो जाए, तो यहां वो एडमिसिबिलिटी हो जाती है। मतलब कि जो आपने बोला था कि मैंने मर्डर किया है या पर वहां पर वो हथियार छुपा हुआ है, मिल जाए तो हो जाएगा, मतलब एडमिट हो जाएगा वो कोर्ट में। या फिर कोई फर्जी दस्तावेज है, उसके ऊपर पुलिस ने आपको मारपीट के पूछा बताइए आप कहां प्रिंट करते हो या कहां पर है वो डॉक्यूमेंट्स, आप उनको साथ में ले गए, डिस्कवरी हो गई तो हो जाएगा। इसके ऊपर हम सेपरेट एक वीडियो बनाएंगे ताकि डिटेल में आपको बता सकें कब वो एडमिट हो जाता है, कब एडमिट नहीं होता। बट मान लीजिए पुलिस के सामने आप कोई भी अपनी स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हाँ ऐसा हुआ या मैंने ऐसा किया, अक्सर आपने केसेस में देखा होगा आप पूरी स्टेटमेंट देते हो कि ऐसा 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 मैंने किया, और कुछ बातें उसमें पुलिस अपनी तरफ से एड ऑन कर देती है, ऐड करने के बाद में जब चार्जशीट लगाती है तो वहां जो आपका जो स्टेटमेंट है वो लगी होती है। आप देखकर हैरान हो जाते हो कि मैंने तो ये सारी बातें बोली नहीं, पर क्या वो मेरे अगेंस्ट कोई काम करेगी या मेरे अगेंस्ट क्या इस पर कोई भी स्टैंड लिया जा सकता है? तो ऐसा नहीं होगा। आपके जो वकील साहब कोर्ट में खड़े होंगे आपके लिए, वो इन सब बातों को दरकिनार कर देंगे और वही बातों पर आपका ट्रायल चलेगा जो रियल होंगी, जिसके एविडेंस होंगे पुलिस के पास, जो पुलिस ने एविडेंस लगाए होंगे चार्जशीट में। ऐसी कई सारी बातें हैं जो ट्रायल में आपकी चलती हैं। आपके दिल में कोई भी किसी भी तरह के सवाल हैं, आप हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें, हम आपको उसका रिप्लाई जरूर करेंगे। प्रैक्टिकली कोर्ट में आप कैसे बात कर पाएंगे हम आपको बताएंगे। आप नए वकील हैं, मतलब अभी आपने लॉ कंप्लीट की है या अभी आप लॉ के स्टूडेंट हैं, तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण ये वीडियोस होती हैं जो हम लेकर आते हैं, क्योंकि ये सब चीजें किताबों में देखने से आपको नहीं मिलेंगी। प्रैक्टिकली क्या चलता है, हालांकि किताबें सेम है, सीआरपीसी, आईपीसी, एविडेंस एक्ट सब कुछ सेम है, कोई अलग से नहीं है, बट प्रैक्टिकल चीजें आपको अक्सर हमारे चैनल पर देखने से मिल जाती हैं। दोस्तों अच्छा लगा हो आज का हमारा वीडियो तो ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में हमारे वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को कानूनी जानकार बना सके। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।